एपिसोड में हमने वैदिक विधि द्वारा टू डिजिट व थ्री डिजिट अंकों का वर्ग निकालना सीखा था। इस बार हम इसका इनवर्स प्रोसेस से स्क्वायर रूट निकालना सीखेंगे, जो कि एक बहुत ही सरल विधि है। इसके पहले कि हम आगे बढ़े, दो बातें ध्यान में रखनी है। पहले तो हमें एक से दस तक की संख्याओं के वर्ग अपनी मेमोरी में कंठस्थ कर लेना है। इन वर्गों के अंतिम अंक का अवलोकन करने से पता चलेगा कि हम जिस संख्या का वर्गमूल निकाल रहे हैं परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं। जैसे यदि संख्या का अंतिम अंक टू, थ्री, सेवन, एट है तो ऐसी संख्या परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकती। अगर अंतिम अंक one, four, nine, six, five है तो संख्या परफेक्ट स्क्वायर होगी। इस एपिसोड में हम केवल परफेक्ट स्क्वायर संख्याओं का वर्गमूल निकालना सीखेंगे। अब हम कुछ एग्जाम्पल लेकर समझने की कोशिश करते हैं, जैसे वर्गमूल ऑफ दो सौ छप्पन, संख्या के आखिरी दो अंकों को देखें, संख्या है छप्पन। अब हम चार्ट गौर से देखें तो चार व छह के वर्गों का अंतिम अंक है छह। अब हम पहला अकम देखेंगे जो है दो। ऐसी संख्या जिसका वर्ग दो से ज़्यादा न हो वो है एक। अब फाइनल संख्या होगी चौदह या सोलह। इन दोनों में सेलेक्ट करने के लिए हम दो व छः का गुना करेंगे। बारह जो दो से बड़ी संख्या है तो बड़ी संख्या सोलह चुनेंगे, अतः दो सौ छप्पन का वर्गमूल होगा सोलह। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे वर्गमूल ऑफ तीन सौ इकसठ। संख्या के आखिरी दो अंकों को देखें, संख्या है इकसठ। अब हम चार्ट गौर से देखें तो एक और नौ के वर्गों का अंतिम अंक है एक। अब हम पहला अकम देखेंगे जो है तीन। ऐसी संख्या जिसका वर्ग तीन से ज़्यादा न हो वो है एक। अब एक, एक और नौ के पहले लिखेंगे, संख्या बनेगी ग्यारह या उन्नीस। इन दोनों में से एक सेलेक्ट करने के लिए हम एक और नौ का गुना करेंगे। नौ जो तीन से बड़ी संख्या है तो बड़ी संख्या उन्नीस चुनेंगे, अतः तीन सौ इकसठ का वर्गमूल होगा उन्नीस। अब हम कुछ प्रश्न सीधे परफॉर्म करने की कोशिश करते हैं, जैसे वर्गमूल ऑफ छह सौ पच्चीस। आखिरी दो अंक है पच्चीस। वह अंक जिसके वर्ग में आखिर में पाँच आएगा है फाइव स्क्वायर इक्वल्स ट्वेंटी फाइव। पहला अंक है छः। ऐसी संख्या जिसका वर्ग छः या छः से कम हो है दो, इसलिए फाइनल छह सौ पच्चीस का वर्गमूल होगा पच्चीस।
एक प्रश्न और, जैसे वर्गमूल ऑफ पंद्रह सौ इक्कीस, आखिरी दो अंक है इक्कीस, वह अंक जिसके वर्ग में आखिर में एक आएगा है वन का स्क्वायर इक्वल्स वन और नौ का स्क्वायर इक्यासी। पहले दो अंक है पंद्रह, ऐसी संख्या जिसका वर्ग पंद्रह से कम हो है तीन, इसलिए फाइनल पंद्रह सौ इक्कीस का वर्गमूल होगा उनतालीस।
एट लास्ट माना कि हमें स्क्वायर रूट ऑफ 12,544 ज्ञात करना है। आखिरी दो अंक है चौवालीस, अंतिम अंक है चार। अब चूंकि टू का वर्ग चार है, आठ का वर्ग चौसठ है, पहले तीन अंक है वन टू फाइव। ऐसी संख्या जिसका वर्ग 125 या इससे कम होगा है 11, इसलिए स्क्वायर रूट 12,544 इक्वल्स 112। पिछली पोस्ट में हमने परफेक्ट स्क्वायर संख्याओं का स्क्वायर रूट निकालना सीखा था। इस बार हम नॉन परफेक्ट संख्याओं का स्क्वायर रूट निकालना सीखेंगे, जैसे स्क्वायर रूट सेवन। इसके लिए जो सूत्र प्रयोग में लाया जाएगा वह है square root x plus y equal square root x plus y upon two square root x. सात को ऐसे स्प्लिट करेंगे कि पहली संख्या निकटतम परफेक्ट स्क्वायर हो, जैसे रूट नाइन माइनस टू बराबर तीन माइनस टू अपॉन टू इंटू तीन बराबर तीन माइनस वन अपॉन तीन बराबर आठ बटे तीन, मतलब दो दशमलव छः छः। Let us find now square root of 92. बानवे को ऐसे स्प्लिट करेंगे कि पहली संख्या निकटतम परफेक्ट स्क्वायर हो, जैसे 81 प्लस 11 बराबर 81 प्लस 11 अपॉन टू डॉट एटी वन बराबर 9 प्लस ग्यारह अपॉन दो दशमलव नौ बराबर 9 प्लस ग्यारह बटे अठारह, मतलब नौ दशमलव छः एक। Let us find now square root of 250. 250 को ऐसे स्प्लिट करेंगे कि पहली संख्या निकटतम परफेक्ट स्क्वायर हो, जैसे 256 माइनस सिक्स बराबर 256 माइनस सिक्स अपॉन टू डॉट 256 बराबर सोलह माइनस सिक्स अपॉन टू इंटू सिक्सटीन बराबर सिक्सटीन माइनस सिक्स बटे बत्तीस, मतलब पंद्रह दशमलव अठारह।